दोस्तों राम मंदिर के बारे में तो आप जानते ही हूंगे सायद ही कोई भारती ये होगा जिसे राम मंदिर पता नहीं होगा या फिर वो इस मामले से अवगत नहीं होगा आज हम कुछ रोचक तत्थ है आपको बताने वाले है राम मंदिर से जुड़े एक मामले को बड़े वकीलों से आपको मिलाएंगे, जो राम जन भूमी का केस लड़ रहे हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि 1885 से राम जन भूमी का विवाद चल रहा है। पहला मुकदमा महंत रगवर दास ने दायर किया था। अब हम बात करते हैं सुप्रीम कोट के उन वकीलों के बारे में जो राम मंदिर की पैरवी कर रहे हैं। पहले पैरोकार हैं 92 वर्ष के पूर अटोनी जर्नल के परासरन जिनको पद्म भिभूसन मिला हुआ है। हिंदू बिद्वान और सरकारी वकील रहे के परासरन 1970 से लेकर अभी तक कई सरकारों के विश्वास पातर रहें। वर्ष 2016 के बाद परासरन बहुत कम दिखते हैं। मदरास हाई कोट के पूर्व चीफ जस्टिस संजे किसन कॉल उन्हें पितामा ओफ इंडियन बार कहकर बुलाते थे। हाली का आपको एक किस्सा सुनाते हैं। जब कोट में राम मंदिर का केस चल रहा था। उस समय चीफ जस्टिस रंजन गोगोई ने के परासरन को उनकी उम्र का लिहाज करते हुए कहा। कि अगर आप चाहें तो बैठे-बैठे भी पैरवी कर सकते हैं। लेकिन परासरन ने उन्हें कहा। जो नियम होते हैं वो सब के लिए एक होते हैं। सब अगर खड़े रहकर बोलते हैं तो मैं भी खड़ा ही रहकर बोलूँगा। इससे हम उनके काम के प्रतिनिष्टा और सम्मान का अंदाजा लगा सकते हैं। दूसरे वकील हैं C.S. वैधनाथन। इन्होंने B.S.E. करने के बाद लॉग की पढ़ाई की। और सुरुवाती दोर पर उन्होंने केकी वेनुगुपालन का ओफिस जोइन किया। और बाद में दिल्ली आ गए और मेहनत के कारण अपना अलग मुकाम बनाया। रामलला केस में जब मुस्लिम पक्चकार ने कहा कि वकील साहब सिफ पुराने अदालती फैसले पढ़ रहे हैं। तो वैधनाथन ने पुरानों का जिक्र करना सुरू कर दिया और सब दंग रह गए। आईए अब आपको तीसरे वकील से मिलाते हैं। जिन्हें सायद ही कोई भारतियन नहीं जानता। जी हाँ दोग्तों हम बात कर रहे हैं हरीस साल्वे की। 64 वर्षी ये साल्वे। जी हाँ वही हरीस साल्वे। जिन्होंने कुल्भुसन जादो का केस इंटरनेशनल कोट अफ जेस्टिस में सिर्फ एक रूपे में लड़ा था। और उन्होंने पाकिस्तानी वकील को मात दी। रामलला की पैरविक करते हुए साल्वे ने कहा था यह एक टाइटल सूट का मामला है और कोट उसे उसी नजर से देखेगा। तो दोस्तों यह केस काफी बड़े-बड़े वकील लड़ रहे हैं और इनकी सुनवाई प्रती दिन हो रही है। उमीद है यह लॉंग पैंडिंग मामला जल्द ही खत्म होगा।